दोस्तो 1000 रुपे के प्राइस सेग्मेंट में आपको 20 लेंच सेटिंग, 2 साल की वारेंटी, इन बॉक्स फास्ट चार्जर और 90 मिनिट्स का बैटरी बैकप किसी दूसरे टीमर में देखने को नहीं मिलेगा मगर इस टीमर में हमें देखने को मिलता है तो जानेंगे क्या सच में ये टीमर दमदार है भी या नहीं तो आप लोग वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और ज्यादा अच्छी लगे तो शेर भी जरूर कीजिएगा दोस्तो ये है अगेरो ग्रेंड की तरफ से MT6001 टीमर और इसकी एमेजोन पे कीमत है 999 और बॉक्स पे तो वही सब लिखा है जो मैंने आपको बता दिया है तो फटावर से बॉक्स खोल के देखते हैं अंदर क्या-क्या निकलता है और 90 hour minutes का आपको बैटरी बैकप मिल जागा और साथ में ये भी कुछ है देख लेंगे हम लोग खोल के उसको तो और अंदर आपको मिल जाता है user manual जिसके अंदर भी आपको मिलेगा दो साल की warranty के लिए warranty कार्ड भी और यहाँ पे ये दिखिए ये है oil की डबी जिसको आप लोग अगर जो blades के अंदर वाली side होती है जो motor का head होता है वहाँ पे अगर आप लगाओगे तो trimmer लंबे समय तक smoothly काम करेगा और इस bottle में आदा oil को है ये तो मुझे भी नहीं पता और यहाँ पे आपको दिख जाता है ये brush जिससे आप जो hair वगेरा होते है उसको clean कर सकते हो trimmer के उपर से आसानी से और यहाँ पे आपको मिल जाता है एक fast charger जो की 2 गंटे में इस trimmer को charge कर देता है और trimmer में आपको मिलते है दमदार बैटरी जो की 90 मिनिट्स तक आपका साथ नहीं छोड़ेगी और यह जो charger इसकी cable काफी लंबी है जो की काफी जादा बढ़िया बात है केबल लंबी होने से क्या फायदा होता है अगर आप लोग charging वगरा करना भूल जाते हो और आपको अगर इसको हम आगे और पीछे दोनों साइट से पकड़ के बहुत ही आसानी से रोटेट कर सकते है ऐसा हमें mechanism सिर्फ महेंगे टीमर्स में देखने को मिलता है मगर इसमें भी मिल रहा है जो कि काफी बढ़िया बात है और जब आप लोग इसके fast charger से इसको connect करते हो तो आपको मिल जाती है यहाँ पर एक red color की charging indicating light जो कि आपको बताती है बैटरी इसमें charge हो रही है या नहीं और अगर मैं आपको comb की बात करूँ तो comb भी काफी जादा सही है जिसमें आपको आगे से देख सकते हो ऐसी design है जो कि जो hair होता है उसको uplift करके सही सही length में उनको cut करता है और इससे हमें एक अच्छा trimming experience मिल जाता है तो अगर मैं आपको blades की बात करूँ तो blades हमें इसमें मिल जाती है stainless steel की जोगी इस price range में आपको सभी trimers में stainless steel की blades मिलेगी और stainless steel की blades में यही problem होती है कि वो heat up हो जाती है काफी जल्दी मगर इतनी ज्यादा heat भी नहीं होती है कि हम send नहीं कर सके normal heat होती है मगर heat तो heat ही होती है और अगर heat नहीं चाहिए तो हमें लगानी होगी titanium blades और titanium blades लगाने से trimmer की price भी काफी जादा बढ़ जाती है और इसमें आपको मिल जाता है detachable blade head जिसको आप आसानी से पानी के अंदर दो सकते हो जो hair वगेरा उसको साफ कर सकते हो तो अब हम जल्दी से इसका trimming का test भी करके देख लेते हैं पहले आप देख सकते हो मेरी इतनी beard हुगी और इसको मैं फटाफट से trim करके आपको दिखाता हूं कैसा इसका experience ना मेरा streamer के साथ तो यहाँ पर अब आप लोग result को देख सकते हो मैंने इससे trim कर लिया है और यहाँ पर आप देख सकते हो काफी जो zero length बिना com के मैंने trim किया तो काफी सही से इसने जो hair उनको remove कर दिया है और अलग-अलग जो com की मैंने length से किया था उससे भी काफी बढ़िया जो नीचे की side म थोड़ी डाड़ी मैंने रखिये वो आप देख सकते हो तो com blades और इसकी power तिनों ने ही मिलके काफी कमाल का performance दिया है और अगर आप लोग clean trimming करते हो beards को ने रखते हो और एकदम clean trim के लिए आपके लिए काफी कमाल करेगा यह trimmer आप लोग 10-15 मिंट में आराम से जल्दी-ज हो जाएगा तो overall 1000 रुपे की कीमत में सबसे बड़िया package आपको इसी trimmer में मिल रहा है और इसकी link आपको description में मिल जाएगी Amazon की जिस पे 999 इसकी price है comments जरूर कीजिएगा अगर आपके मन में कोई भी questions वगेरा हो तो मैं जरूर से reply दूँगा वीडियो को like जरूर कीजिएगा और share जरूर कीजिएगा किसी को भी trimmer वगेरा के बारे में जानकरी चाहिए तो उन्हें और कर लीजिए चैनल को subscribe रैड कलर का बटन दबा के साथ में bell icon दबा दीजिए all notification on कर दीजिए ताकि आपको मेरी वीडियोस मिले सबसे पहले जै हिंग वन्दे मातरम जैसी कृष्ण मिलता हूँ मैं आपसे ऐसी अगली कमाल की वीडियो में